Hello friends, welcome to my another video NALANDA PETS WORLD। आज का टॉपिक है Indian dog breed. आज हम बात करेंगे इंडिया की टॉप फाइव डॉग ब्रीड के बारे में, जिन्हें हर भारतीय डॉग लवर को जरूर जाननी चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आप मिस ना करें। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें तभी पूरी बात समझ आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के टाइम में हर कोई विदेशी नस्ल का डॉग पालना चाहता है, लेकिन अगर कोई Indian dog breed आपके सामने से, हमारे सामने से गुजर जाए तो हम में से अधिकांश लोग उसे पहचानेंगे भी नहीं। मन की बात कार्यक्रम में श्री माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी सभी भारतवासियों से अपील की है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा Indian dog breed पालें, उसके बारे में जानें, उसको अडॉप्ट करें और अपने घरों में जगह दें। अपने इंडिया के डॉग ब्रीड को सबसे पहले हम बात करेंगे chipiparai dog breed के बारे में। chipiparai dog breed का ओरिजिन तमिलनाडु के chipiparai से होने के कारण इसका नाम chipiparai है। वहाँ के राज परिवार में इसको ब्रीड किया गया था। यह देखकर अपना शिकार करते हैं। यह हिरन, जंगली सुअर, भालू, खरगोश इत्यादि का शिकार करने के लिए पाला जाता था। दूसरे नंबर पे बात करेंगे mudhol hound. Mudhol hound India की पहली ऐसी डॉग ब्रीड है जिसे इंडियन आर्मी में जगह दी गई है। mudhol hound बहुत ही स्लिम, फिट और चुस्ती फुर्ती से तेज दौड़ने वाला डॉग ब्रीड है। तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे Rajapalyam dog breed के बारे में। Rajapalyam dog breed बहुत ही खूबसूरत, निडर और साहसी डॉग ब्रीड है, लेकिन इसकी आबादी अब बहुत ही कम रह गई है। चौथे नंबर पे बात करेंगे रामपुर ग्रे हाउंड के बारे में। रामपुर ग्रे हाउंड का ओरिजिन रामपुर के नवाब अहमद अली खान से है। सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह बिना थके बहुत ही तेज़ी से लंबी दूरी तक दौड़ने वाला ब्रीड है। पांचवें नंबर पे हम बात करेंगे bully kutta. इसका ओरिजिन जो है पंजाब से है। यह मस्टिफ प्रजाति का डॉग ब्रीड है। यह हैवी, मस्कुलर, निडर, साहसी और तेज दौड़ने वाला डॉग ब्रीड है। Thanks watching my video.